आज इस उत्कर्ष यात्रा पे हम मिलने आए हैं डॉक्टर nirmal gehlot से, जिन्होंने ऑनलाइन एजुकेशन की दशा और दिशा चेंज करके रख दी है। Hello and welcome to another exciting interaction of Game Changers With Mj। आज मैं लाया हूं आपको एक उत्कर्ष यात्रा पे, और ये यात्रा है जोधपुर की। आइए आपकी मुलाकात कराता हूं मैं डॉक्टर nirmal gehlot से। नमस्कार सर।
नमस्कार मनोज जी।
मैं पहला सवाल आपसे जानना चाहूँगा कि ये उत्कर्ष यात्रा शुरुआत कैसे हुई, क्योंकि आपने इसकी फाउंडेशन I think जब आप कक्षा नौवीं में थे तब से आपने टीचर के तहत लोगों को पढ़ाना चालू कर दिया। तो क्या ये विराट यात्रा आपके दिमाग में क्लियर थी क्लास नाइन से कि आप ये करना चाहते हैं?
तो मनोज जी, क्या है, मेरे पिताजी खुद टीचर रहे हैं, तो पिताजी टीचर रहे हैं तो समझिए कि कुछ हमारे डीएनए में भी टीचिंग वाला गुण तो था ही पहले से। और जब मैं नाइन्थ क्लास में था, मैं नाइन्थ क्लास में मेरे दोस्तों को पढ़ाता था। जब मैं टेंथ में था, टेंथ में उनको साथ में पढ़ाता था। तो पढ़ाने का एक जो उत्साह जो रहता है, पढ़ाने का एक शौक जो रहता है, वो शुरू से था। लेकिन आफ्टर ट्वेल्थ जो है, मेरा भी बारहवीं में एक सपना था कि मैं, अ, आई I T N बनूँ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ट्वेल्थ में तो मेरा मैथमेटिक्स में सप्लीमेंट्री थी, कुछ ऐसे सर्कमटांसेस थे कि उतनी अच्छी तैयारी, अ, नहीं कर पाया। लेकिन मैंने हार नहीं मानी और उसके बाद में मैंने I T I join किया। आई I T नहीं कर पाया लेकिन I T I join किया। और मनोज जी, आपको जान के आश्चर्य होगा कि मैंने एयर कंडीशन मैकेनिक के कोर्स के रूप में ज्वाइन किया। तो एयर कंडीशन का मैकेनिक बनना है, लेकिन दो तीन महीने में मुझे लगा यार nirmal gehlot तो कुछ और बन जाएगा, लेकिन ढंग का एयर कंडीशन मैकेनिक तो नहीं बन सकता। और वहाँ से फिर मैंने उसको ड्रॉप किया, कॉलेज को ड्रॉप किया, और फिर मैंने एक प्राइवेट स्कूल में, आदर्श विद्या मंदिर स्कूल में टीचिंग के रूप में अपना करियर स्टार्ट किया और बाकायदा पढ़ाना शुरू किया। और तब मुझे पढ़ाते पढ़ाते ऐसा लगा कि यार वास्तव में, अ, पढ़ाना जो है वो तुम अच्छा कर पाओगे। अध्यापन वो मेरा एक पैशन था, बच्चों के साथ रह के उनसे इंटरेक्ट करके उनको नॉलेज दे के बहुत अच्छा लगता था। तो वहाँ से जो जर्नी शुरू हुई और किसी बाद कॉलेज लाइफ के बाद में, और फिर सोचा कि यार अब, अ, प्रतियोगी परीक्षाओं को, अ, प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स को जो है तैयार किया जाए। और वो मन में एक ख्वाब लेके भाई मेरे जोधपुर में पहले मैं शुरू करूं। और सन दो हज़ार दो में, दो हज़ार दो में हमने फिर उत्कर्ष के नाम से नया कोचिंग सेंटर हमने स्थापित किया।
ये उत्कर्ष नाम बड़ा अपने आप में बड़ा मोटिवेटिंग है, तो ये उत्कर्ष नाम आया कहाँ से आपके दिमाग में कि ये नाम उत्कर्ष होना चाहिए?
क्योंकि मैं खुद हिंदी साहित्य का विद्यार्थी रहा, मैंने एम ए हिंदी साहित्य में किया। तो मेरा पहले तो ये संकल्प था कि नाम इंस्टीट्यूट का कोई रखूँगा तो हिंदी का नाम होना चाहिए, और हिंदी में फिर कौन सा नाम हो, तो कई सारे नाम पे चर्चा चलते हुए और देखते हुए मुझे लगा ये नाम उत्कर्ष जो है वो एकदम परफेक्ट नाम है। परफेक्ट का मतलब ही उत्कर्ष होता है, तो इसलिए फिर उत्कर्ष नामकरण किया।
वेरी ब्रिलियंट। आई थिंक ये नाम ही आपका अपने आप में एक उत्तम नाम प्रतीत होता है। दूसरा मैं आपसे जानना चाहूँगा कि उत्कर्ष को लेके आज के डेट में लोगों को कन्फ्यूज़न है। कन्फ्यूज़न क्या है कि जब utkarsh classes कहते हैं आप, तो क्या ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम कराती है, क्या ये YouTube का एक चैनल मात्र है, या एक एडटेक कंपनी है? आप क्या डिफाइन करेंगे आप उत्कर्ष की आगे की यात्रा को?
तो utkarsh classes अगर बेसिकली मैं बात करूँ, चूँकि शुरुआत सन 2002 से हमारी गवर्नमेंट जॉब टेस्ट प्रेप से हुई, मतलब सरकारी नौकरियों के लिए परीक्षा जो होती है उसकी तैयारी के साथ में हुई। तो हमें मूल रूप से तो उस रूप में जाना जाता है कि हम गवर्नमेंट सरकारी नौकरी की भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कराते हैं और उसमें हम सब तरह की तैयारी कराते हैं, चाहे स्टेट गवर्नमेंट टेस्ट प्रेप हो, चाहे सेंट्रल लेवल के गवर्नमेंट टेस्ट प्रेप हो। लेकिन पिछले दो तीन सालों से हम अलग अलग डिफरेंट कैटेगरीज में भी हम आए, class six to twelve, NEET JEE, nursing, C U E T, है ना, इस प्रकार से कई सारी कैटेगरी में भी आए। तो बेसिकली हमें अब एडटेक की जगह पे अगर हमें एजुकेशन कंपनी कहेंगे तो ज़्यादा अच्छा है कि भाई हमने एजुकेशन का काम कराते हैं, हम ऑफलाइन भी पढ़ाते हैं बच्चों को, हम ऑनलाइन भी पढ़ाते हैं। और उत्कर्ष का ध्येय वाक्य हमारा यही है कि अब कामयाबी पर होगा सबका हक। अफोर्डेबल एजुकेशन जो है वो हमें हर घर तक पहुंचानी है, लेकिन पूरी क्वालिटी के साथ पहुंचानी है। तो इसलिए आज की तारीख में मनोज जी, utkarsh classes को आप कह सकते हैं कि मतलब सब तरह की परीक्षाओं की तैयारी कराने वाला एक प्लेटफॉर्म जो है वो utkarsh classes है।
कोविड के दौरान ऐसा हुआ कि जितनी भी एजुकेशन रिलेटेड कंपनी थी उन्होंने सबने अपना फोकस ऑनलाइन एजुकेशन पे लगाया। आप हालांकि ऑनलाइन एजुकेशन काम 2017 से चालू कर चुके हैं, अगर मेरा जानकारी सही है, तो ये 2017 से ऑनलाइन में कैसे आ गए? क्योंकि लोगों ने इसका रिलेशन तो पेंडेमिक में किया कि पेंडेमिक आया तो लोगों ने बोला हमें ऑनलाइन जाना है, तो आपने 2017 से सोच लिया था कि ये ऑनलाइन जाने वाले हैं, इसके पीछे क्या थॉट है?
2017 में, जून 2017 में हमने अपना पहला स्टूडियो लॉन्च किया था और YouTube चैनल हमने स्टार्ट किया था। तो जून 2017 में किया था, उसके ठीक दो तीन महीने पहले अप्रैल में हमारे एक ऑफलाइन सेंटर के एक ऑफिस बॉय जो था उसके लिए एक शिकायत थी कि भाई ये दोपहर को बैठे बैठे वीडियो देखता रहता है, YouTube पे वीडियो देखता रहता है, फिल्में देखता रहता है, साफ सफाई नहीं करता अच्छे से। तो हमने उनको बुलाया, समझाया, भाई ऐसे मत करो, ध्यान रखो। फिर मेरा माइंड एकदम स्ट्राइक किया कि यार ये YouTube के वीडियो में इंटरनेट चाहिए होता है और ये इतनी सैलरी पाता ही नहीं होगा, कैसे इतना महंगा इंटरनेट अफोर्ड कर पाता होगा, क्योंकि हम तो वो अ, साइबर कैफे वाले युग के हैं। उसको जो पूछा तो पता चला कि वो सप्ताह भर पहले और लाइन में लग के जियो की सिम खरीद के लेके आ चुका है।
तो ये thanks to Jio and thanks to Mukesh भाई अंबानी कि उन्होंने जो रिवोल्यूशन लाई है हर क्षेत्र में, जियो ने बहुत अच्छा काम किया।
तो उस समय मुझे लगा कि यार कुछ बड़ा बदलाव आने वाला है और आज की तारीख में अगर ये फिल्म देख रहे हैं तो युवा जो है अपनी पढ़ाई करने के लिए भी इंटरनेट पे शिफ्ट होगा और ये एक पॉजिटिव चेंजेस भी लेके आएगा। और आज की तारीख में आप देख सकते हैं हमारी जो सुबह कुमार गौरव सर हमारे जो करंट अफेयर्स की क्लास देखते हैं, कहना नहीं चाहिए, लेकिन जिस समय हमारी वो क्लास चल रही होती है उस समय सबसे ज़्यादा व्यूअरशिप जीके की, न्यूज़ की, वो हमारी उसमें रहती है। सत्तर से अस्सी हज़ार लोग रोजाना उसको लाइव देखते हैं, है ना। तो इतना सारे बच्चे जो हैं वो YouTube पे लाइव आए, लगातार एजुकेशन का वीडियो हमारा ट्रेंडिंग में आता है। तो एक बदलाव जो 2017 में एक बीज रूप में था जो मैंने सोचा था, वो आज बदलाव वास्तव में वटवृक्ष बन चुका है और इतने सारे यूट्यूबर्स जो है वो अच्छा अच्छा कंटेंट एजुकेशन का बना रहे हैं।
ये तो आपकी विजन की तारीफ करनी होगी कि आपने 2017 में इस ट्रेंड को स्पॉट कर लिया और कहीं ना कहीं आपके ऑफिस बॉय को आप जरूर इस पर मानते होंगे कि उसने आपको एक क्लू दिया कि ये एक चीज़ है जिसको पकड़ी जाती है।
तो तो जो है बिल्कुल सही है कि मतलब होता है ना, जैसे आम मार्केट में भी कहते हैं कि भाई कस्टमर सिग्नल देता है, स्टूडेंट सिग्नल देता है, तो अच्छा एंटरप्रेन्योर मैं उसी को लेके समझता हूँ जो सिग्नल को पकड़ पाए, जो सिग्नल को समझे। हमने उसके बाद में YouTube चैनल लाने के बाद में फिर हमने ऐप लाए, ऐप में पेड कोर्सेज लाए, नाम मात्र के शुल्क में ऐप में पेड कोर्सेज लाए। और ऐप में भी मनोज जी मैं बताऊं बहुत इंटरेस्टिंग हमारी टेक्नोलॉजी वाली जर्नी रही। स्टूडेंट्स ने कहा कि सर ऐप में सर स्पीड बढ़ाइए, हम रिवीजन करना चाहते हैं तो ज़्यादा चाहिए, तो 1.5x स्पीड 2x स्पीड लेके आओ, तो हम 2x तक स्पीड लेके आए। अभी इन दिनों में बच्चों की डिमांड थी सर हम और ज़्यादा फास्ट रिवीजन करना चाहते हैं, 3x स्पीड लेके आओ। YouTube पे 3x स्पीड में वीडियो नहीं है, लेकिन हम हमारे ऐप में टेक्नोलॉजी लेके आ गए और कोई भी वीडियो को 3x में देख सकते हैं। मतलब 60 मिनट का कोई वीडियो है, बच्चा 20 मिनट्स में उसका रिवीजन कर सकता है, उसको सुन सकता है।
आई थिंक ये गेम चेंजर साबित होगा, जिस तरीके से हमारे शो का नाम है Game Changers With Mj.
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा आपका शो का नाम है और मुझे भी लगता है कि ये ऑनलाइन एजुकेशन में आने के बाद में पर्टिकुलर उत्कर्ष ऑर्गेनाइजेशन का भी एक बड़ा गेम चेंज हुआ है। स्टूडेंट्स के करियर के अंदर रिवोल्यूशन आया हुआ है। ऐसे स्टूडेंट इंटरनेट की दुनिया के बाद में ऐसे स्टूडेंट जो घर पे बैठे थे, मायूस थे, कहाँ से हम पढ़ें, किस प्रकार का कंटेंट पढ़ें, आज उत्कर्ष और उसके जैसे कई सारे YouTube चैनल्स या एजुकेशनल ऐप हैं जो उनको गांव ढाणी में बैठे हुए व्यक्ति जिनका जो सपने में नहीं सोच सकते हैं कि वो बड़े शहरों में जाके कोचिंग लेंगे, वो घर बैठे टॉप एडुकेटर्स का कंटेंट जो है वो उपयोग में ले पा रहे हैं।
तो मैं अब आगे बढ़ते हुए आपसे पूछना चाहूँगा, YouTube एक ऐसी चीज़ है जिसको क्रैक करना बड़ा ईजी नहीं है। आई थिंक जो आप लोगों ने क्रैक किया है, इन अ सेंस जो आपने जो अपना चैनल बनाया है, उसमें आज के डेट में लगभग लगभग सवा करोड़ सब्सक्राइबर है। ये सवा करोड़ नंबर अपने आप में बहुत बड़ी जनसंख्या है। ये मतलब अचीव करने में आपको क्या स्ट्रेटेजी थी, कितना जल्दी आप पहुंच पाए उसमें, उसके बारे में आप थोड़ा रोशनी डालिए।
बिल्कुल मनोज जी, इसमें मैं कहना चाहूँगा कि कोई भी काम चाहे YouTube पे आप कर रहे हैं, चाहे चाहे आप चाय की दुकान चला रहे हैं, चाहे पान की दुकान चला रहे हैं, कोई भी बिजनेस कर रहे हैं, कोई भी अच्छा काम आप कर रहे हैं, तो उसके अंदर अनुशासन चाहिए, पूरी मेहनत के साथ में आगे बढ़ना चाहिए, स्ट्रेटेजी चाहिए। और हम मानते हैं कि हमारा YouTube चैनल जो इतना ग्रो किया है, हमारे मेन चैनल पे एक करोड़ दस लाख सब्सक्राइबर है और इसके अलावा भी कई सारे हमारे चैनल, यूपी का चैनल अलग है, एमपी का अलग है, और ऐसे अगर हाँ ऐसा अगर मिलाएं तो हमारे YouTube पे टोटल सब्सक्राइबर जो है वो लगभग पौने दो करोड़ होंगे।
अच्छा, सबके चैनल अलग अलग है। ओहो That's a huge number.
Huge number. और इसका श्रेय जो है वो विद्यार्थियों के प्रेम को जाता है। स्टूडेंट्स ने बहुत लाइक किया और हमने कंटेंट पे फोकस किया, अच्छा कंटेंट दिया, अच्छे टीचर्स ने मेहनत किया उसके ऊपर, और लगातार जब आप कंटेंट दिए और रेगुलरिटी जब आप रहती है, कोई चीज़ की नियमितता रहती है, तो अपना आप ही चीज़ें ग्रो करने लग जाती है। इवन एक स्टूडेंट्स भी है अपनी लाइफ में, अगर उसको करियर, अच्छा करियर अगर उसको चाहिए, जो सफलता प्राप्त करता है, तो देखिए कि केवल परीक्षा के दिनों में पढ़ा, कुछ समय पढ़ा, नहीं काम चलेगा। धैर्यवान बन के नियमित स्टडी किया तो ही फिर वो आगे बढ़ता।
आपके समाज सेवा के जो किस्से हैं वो वो मैं अगर बोलना चाहूँ तो शायद मुझे एक दो घंटा और लगेगा, बट मैं शॉर्ट में आपसे दो तीन चीज़ों में जानना चाहूँगा। सबसे अच्छी इंटरेस्टिंग चीज़ जो आपने चालू की है शिक्षा रथ। तो शिक्षा रथ में आप जो ग्रामीण इलाके के बच्चों को हेल्प कर रहे हैं, वो क्या थॉट है आपके, कैसे आया दिमाग में कि मुझे ग्रामीण इलाकों में जाना चाहिए, शिक्षा रथ के नाम से इनिशिएटिव चालू करना चाहिए, आपके बारे में बताएं।
हम्म। बिल्कुल, तो शिक्षा रथ मनोज जी मैं बताऊं कि जिस प्रकार से बड़े फिल्मी हीरो की बड़ी वैनिटी वैन होती है, उस प्रकार से हमारा शिक्षा रथ है, लेकिन उसमें स्टूडियो साथ में है, कैमरा है, फोर के इंटरेक्टिव पैनल है जिसमें टीचर पढ़ा सकता है, और उसमें अटैच लेट बाथ रूम्स वगैरह सब कुछ है, पेंट्री सब कुछ है। तो हमने सबसे पहले, ये देश का पहला शिक्षा रथ है जो हम लेके आए, और गांव-गांव जाके बच्चों को हम बता पाए कि देखो इस प्रकार से ऑनलाइन एजुकेशन ये होती है। इवन हमारे कोई टीचर है, स्टार टीचर्स हैं, वो कहीं अगर सेमिनार लेने के लिए जाए तो उनकी कोई क्लास लेने की इच्छा हो तो क्लास रुके नहीं। तो इसलिए हमने, आप कह सकते हैं कि studio on wheels, education on wheels, ये जो है हमने शिक्षा रथ के रूप में इसको नाम दिया।
अच्छा, इसके साथ में समाज सेवा की जब बात चल रही थी, मैंने ब्लड बैंक सुना है, मैंने और, और तरीके के बैंक सुने हैं, बट ये ब्रीथ बैंक का कॉन्सेप्ट क्या था, मेरे लिए बड़ा नया है, अगर आप बता पाए।
बिल्कुल बिल्कुल, और वास्तव में आप गूगल में सर्च भी करोगे आज भी इंडियाज फर्स्ट ब्रीथ बैंक, तो वो जोधपुर का हमारा ब्रीथ बैंक आएगा। और ब्रीथ बैंक बेसिकली कोरोना के अंदर खासतौर से जो दूसरी लहर के समय आपको पता है ऑक्सीजन की जिस टाइप से कमी पड़ रही थी, तो हमने जोधपुर में एक जोधपुर ब्रीथ बैंक, जोधपुर श्वास बैंक ऐसा स्थापित किया, और उसमें बहुत सारे ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर मशीन्स जो है 500 प्लस वो हमने लेके उसकी वेबसाइट भी हमने मंगवाई कि लोग घर बैठे जो है उसको बुक करा सके, और हमने उसको निःशुल्क लोगों को दिया। और इसके अलावा हमने गवर्नमेंट हॉस्पिटल में एक ऑक्सीजन प्लांट भी स्थापित किया। तो ये श्वास बैंक के माध्यम से ऑक्सीजन जो है, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वो नीडी पीपल तक पहुँचे, ये एक पर्पज़ हमारा था।
जी अच्छा, मैं अब आपको थोड़ा सा पुल करता हूँ वापस आपके utkarsh classes में। मैंने जो आपका कनेक्ट देखा है आपके बच्चों के साथ, I would say that tremendous है। क्यों मैं इसका आपको एग्जाम्पल देता हूँ, क्योंकि जब मैं रिसर्च कर रहा था यहाँ आने से पहले, मैंने आपके एक वीडियो देखा अप्रैल 2018 का, जिसमें आप खुद पढ़ा रहे हैं एज ए टीचर, जहाँ पे आप मेले और त्योहारों के बारे में बात कर रहे थे। तो मैं देख के बड़ा सरप्राइज हुआ। जब आप मेले और त्योहारों के बारे में पढ़ा रहे थे, बड़ा सिंपल था आपका पढ़ाने का तरीका कि त्योहारों के हिंदी नाम क्या होते हैं, चैत्र हो गया, ये आप जिस तरीके से समझा रहे थे वो I think वो आपकी शुरू से ये पद्धति रही है समझाने की कि क्या है, इसके बारे में आप थोड़ा बताएं।
बिल्कुल मनोज जी, जैसा कि मैंने अभी पूर्व में भी कहा था कि मैं नाइन्थ क्लास से ही पढ़ाना मैंने शुरू कर दिया था।
इलेवेंथ क्लास से तो मैंने ट्यूशन पढ़ाना शुरू कर दिया, मतलब ऑफिशियली घर जाके, और ट्वेल्थ के बाद में तो मैंने स्कूल भी ज्वाइन कर ही लिया। तो स्टूडेंट को क्या चाहिए, बच्चों को कोई विषय को सरलतम करके कैसे समझाया जाए, ये मेरा शुरू से अगर बोलते हैं कि मेरी एक स्किल थी। और ये जो आप राज, ये त्यौहार और टॉपिक कह रहे हैं, ये तो मैं मतलब पढ़ पढ़ के सीख सीख के मैंने पढ़ाया है। बेसिकली मैं रीजनिंग का,
तो इससे पहले मुझे भी नहीं पता था कि त्योहारों का नाम हिंदी में इस तरीके से।
हाँ, मानसिक अभियोग्यता रीजनिंग का मैं टीचर रहा, लेकिन रीजनिंग के साथ साथ फिर बाद में मैंने मैथमेटिक्स भी, साइकोलॉजी भी, ये Rajasthan हिस्ट्री, कल्चर, ऐसे टीचिंग मेथड्स, कई तरह के सब्जेक्ट्स जो है वो पढ़ाना शुरू किया। क्योंकि जैसे समय खाली मिलता था ना, तो उस खाली समय में बैठे बैठे क्या करें, तो पढ़ने का शौक था, तो उसको पढ़ते थे, तीन चार किताबों से अच्छे से पढ़ा, कम्युनिकेशन स्किल ठीक ठाक थी, पढ़ाना आता ही था, तो फिर वो बच्चों को पढ़ाया, बच्चों को पसंद आता था, तो सोचे कि चलो पढ़ाई लेते हैं ये सब्जेक्ट। और जो आप 2018 की वीडियो की बात कर रहे हो, बस वो समझिए कि 2002 से जो हम कोचिंग शुरू किए, 2018 वो चरम था। लगभग दिसंबर 2018 के आसपास फिर पढ़ाना छोड़ के फिर मैं पूरा मैनेजमेंट में आ गया, भाई कैसे स्टूडेंट्स को बेस्ट क्वालिटी दिया जाए, टीचर्स की मीटिंग्स लगातार लूँ, कंटेंट अच्छे से अच्छा जाए, इस पर मैं काम करूँ। तो वो वीडियो जो है देखेंगे तो कुछ साइकोलॉजी के वीडियो भी हैं, कुछ मैथ के हैं, कुछ रीजनिंग के हैं, मतलब जो जो सब्जेक्ट में पढ़ाता था उसके मैंने दो चार दो चार वीडियो लेके मैंने डाले। यार कभी मुझे खुद को भी पता रहे कि मैं कोई ज़माने में पढ़ाता था।
जो आपने टीचर्स की बात करी दो मिनट पहले कि आप मीटिंग लेते हैं टीचर्स की, आप मैनेजमेंट में आ गए हैं, क्योंकि और ज़्यादा nirmal gehlot रहे हैं utkarsh classes में, क्योंकि आपके स्वरूप और होने चाहिए हर जगह जहाँ जा रहे हैं आप। आप कैसे हायर करते हैं टीचर्स को, उसके पीछे प्रोसेस क्या है, आप इंश्योर कैसे करते हैं कि अच्छे टीचर्स आए?
बिल्कुल सर, बहुत अच्छा आपका प्रश्न लगा। तो टीचर में सबसे पहले तो क्या कि उसकी माउथ पब्लिसिटी कितनी हम पता करते हैं। अगर कोई टीचर का हमारे पास में रिज्यूमे आता है तो पता करते हैं कि वो टीचर कहाँ पे कैसे पढ़ा रहे थे। आज की तारीख में हम बात करते हैं तो टीचर का कोई ना कोई YouTube वीडियो लिंक भी उसका होगा या वो अपना वीडियो रिकॉर्ड करके भेजेगा। तो हमारी एक टीम है उस सब्जेक्ट की पर्टिकुलर, मान लो कोई एक रीजनिंग का कोई टीचर का वीडियो आ गया तो रीजनिंग के टीचर्स उसको चेक करेंगे, खुद देखेंगे कैसा पढ़ाते हैं, क्या है। और पर्टिकुलर ऐसा तो नहीं है कोई एक ही टॉपिक अच्छा तैयार करके वो अपना डेमो दे दिया। तो पहला उसका रिज्यूमे चेक करते हैं, उसका बैकग्राउंड जानते हैं, दूसरा जो है उसका वीडियो बनाते हैं, वीडियो को चेक करते हैं, उसके बाद में उसको ऑफलाइन क्लास के अंदर भेजते हैं। मैं मनोज जी कहना चाहूँगा आज भी जो है टीचर की असली कसौटी जो है वो तो ऑफलाइन क्लास है। ऑफलाइन क्लास में बच्चा जो सामने बैठा हुआ है ना, उसको संतुष्ट करना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और ऑफलाइन क्लास में जब बच्चा ओके कर देता है, सर हाँ टीचर से अच्छे से समझ में आ रहा है, बढ़िया तरीके से आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, तो उसके बाद में फिर उसको कंटिन्यू करते हैं। और आज की तारीख में चूंकि हमने जोधपुर से 40 किलोमीटर दूर तिवरी गांव में हमने अपना एक गुरुकुल भी स्थापित किया हुआ है और वहाँ पर 50 बच्चे जो है वो कंपटीशन एग्जाम की तैयारी के भी पढ़ रहे हैं, छठी से 10वीं के बच्चे भी बीस बीस हर कक्षा के हैं। तो जो ये हमें कंपटीशन के अंदर जो टीचर फाइनल डेमो हमने करना होता है तो क्या करते हैं, गुरुकुल भेज देता हूँ, जाओ गुरुकुल, दो दिन वहाँ पे आठ आठ घंटे की कक्षा लो। और गुरुकुल में बच्चों को पूछ लेता हूँ बताओ कौन से टॉपिक तुम्हें सीखना है, और टीचर को कह देते हैं भाई वहाँ जाके वो टॉपिक को बताओ। अब चूंकि गुरुकुल के बच्चे हमारे दिल के बहुत करीब हैं, उनका सारा लॉजिंग बोर्डिंग सब कुछ फ्री है। तो उनका एक रहता है, वही निर्मल सर ने भेजा है, उत्कर्ष के लिए टीचर का चयन करना है, तो हमें तो अच्छा सीखना ही है और टीचर को अच्छे से चेक करना है। तो बहुत बढ़िया से वो टीचर से पढ़ते हैं, बीच बीच में उनको क्वेश्चन पूछते हैं। तो टीचर को चेक करने का जो वर्तमान में जो है हमारा सबसे जो मानक केंद्र स्थापित हो चुका है वो गुरुकुल हो चुका है।
नहीं, जो आपने ये बात कही कि क्वालिटी is important, quality आप अपने टीचर्स पे रखना जरूरी है, आप उसी से चेक्स एंड बैलेंसेस करते हैं। ये अमूमन देखा गया है, मैं नाम नहीं लेता किसी भी एडटेक कंपनी का, एजुकेशन कंपनी का, बट मैंने देखा है जो शुरुआत बहुत अच्छी होती है कंपनियों की, किसी भी एजुकेशन कंपनी की, बट एक साल, दो साल, तीन साल आने के बाद वो क्वालिटी पे कहीं ना कहीं वो गिराव आना चालू हो जाता है। तो वो क्वालिटी को आप कैसे इंश्योर कर रहे हैं कि आपकी कंपनी में आने वाले दिनों में भी क्वालिटी इंटैक्ट रहे?
बिल्कुल सर, हमने क्वालिटी चेक करने के लिए ऐप में जो कंटेंट जा रहा है और हमारे ऑफलाइन बैचेज में जो कंटेंट जा रहा है, इसके लिए अलग से टीम बना रखी है हमने, क्वालिटी चेक करने की टीम। वो लगातार उस क्वालिटी को चेक करती है और समय समय पे एकेडमिक एक्सीलेंस कैसे स्थापित हो इसके लिए भी हम प्रयास करते हैं और कई तरह के काम जो है लगातार हम करते रहते हैं। तो ये क्वालिटी चेक के लिए बाकायदा हमारी टीम है। इवन जो हमने टीचर्स वाला बताया, इवन कंटेंट भी, अगर बच्चे के पास कोई टेस्ट पेपर जा रहा है, कोई नोट्स जा रहा है, तो कंटेंट चेक करने के लिए भी उसके लिए भी टीम है। पहले कंटेंट राइटर कंटेंट को लिखेगा, टाइपिस्ट उसको टाइप करेगा, फिर कंटेंट राइटर वापस उसको चेक करेगा, उसके बाद में एक प्रूफ रीडर होगा, प्रूफ रीडर वापस चेक करेगा और फाइनल जो है फिर कंटेंट राइटर फिर से चेक करेगा और फिर कंटेंट हेड जो है वो उसको फिर फाइनल करता है, तब जाके हम बच्चों के बीच में मैटर पहुंचता है। और उसके बाद भी मान लो अगर गलती आ गई तो हम तो बच्चों कहते हैं कोई गलती है तो हमें बताओ।
न्यूज़ चैनल में आप मानते हैं जब तक कोई एक्सक्लूसिव या ब्रेकिंग न्यूज़ ना मिले तब तक वो इंटरव्यू काम का नहीं होता है। तो मैं आपसे एक एक्सक्लूसिव न्यूज़, बड़ी न्यूज़ ले जा ले जाना चाहता हूँ आज। आपका जो टाई अप है फिजिक्स वाला के साथ, वो किस तरीके से कर रहे हैं? I hope ये न्यूज़ हम अपने यहाँ पहला ब्रेक कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो मैं आपको बताऊं कि फिजिक्स वाला और उत्कर्ष दोनों जॉइंट वेंचर कर चुके हैं और दोनों जॉइंट वेंचर का सीधा सा मकसद ये है कि फिजिक्स वाला की ताकत, उनकी स्ट्रेंथ को हम काम में लें, हमारी जो ट्वेंटी इयर्स की ऑफलाइन क्लासेस की जो लीगेसी है वो उसको वो काम में लें, और दोनों मिलके जो हमारा मेन पर्पज़ है कि क्वालिटी एजुकेशन अफोर्डेबल फ़ी में हर घर तक पहुंचाना, उसमें हम कामयाब हों। तो हम दोनों मिलके एक बड़ी टीम के रूप में ये काम लगातार करने वाले हैं। और जैसे गवर्नमेंट टेस्ट प्रेप में हम आगे बढ़ रहे हैं तो कई सारे स्टेट में, जैसे हमने प्रयागराज में सेंटर ओपन कर दिया, इंदौर में भी कर रहे हैं, कई सारे नॉर्थ इंडिया के स्टेट में अब हम जाके ऑफलाइन सेंटर हम स्थापित करने वाले हैं।
मैं लास्ट में जाते जाते आपसे दो सवाल और लेना चाहूँगा गहलोत साहब। एक तो आपका जो विज़न है, जो आप पहले से ही सेंस कर लेते हैं या सिग्नल आपको कहीं से आ जाता है कि ये करना है, जब आपने शुरुआत करी थी अपनी कंपनी की तो आप खुद डोर टू डोर जाके पर्चे बांटा करते थे कम्युनिकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आज डेट में आप मार्केटिंग कम्युनिकेशन को अपने बिजनेस में किस तरीके से यूज़ कर रहे हैं?
देखो, मार्केटिंग मैं सोचता हूँ कि कई तरह की मार्केटिंग है। हमारे जब मैं रीजनिंग पढ़ाता था तो मार्केटिंग में एक बार बैंक पीओ में क्वेश्चन आया था। प्रश्न ये था कि किसी भी कंपनी का सबसे अच्छा विज्ञापन किसको माना जाएगा, और उसमें चार ऑप्शन थे अलग-अलग कि प्रिंट मीडिया को माना जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को माना जाएगा, पैम्पलेट्स, लीफलेट्स वगैरह, होर्डिंग्स इसको माना जाएगा, और चौथा ऑप्शन था संतुष्ट ग्राहक, सेटिस्फाइड कस्टमर। तो ये संतुष्ट ग्राहक जो था वो उसका राइट आंसर था। हमारे अगर बात करें इसमें तो संतुष्ट विद्यार्थी, और इसलिए आपको जान के मनोज जी आश्चर्य होगा, हमारी सेल्स एंड मार्केटिंग टीम जो है उत्कर्ष की वो मुश्किल से छः महीने पुरानी है, जबकि उत्कर्ष ट्वेंटी इयर्स पहले का ऑर्गेनाइजेशन है। हमने हमेशा लोगों को कहा कि आप कॉल नहीं करना है किसी को कोर्स के लिए, कोर्स ले लो हमारा, कोर्स खरीद लो, ये जिसने कोर्स ले लिया है उसको कॉल करिए, उससे कम्युनिकेशन स्थापित करिए, उसने कुछ मेल कर लिया, कोई प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन कीजिए। तो हमारा मार्केटिंग की स्ट्रेटेजी मोटी-मोटी हमेशा यही रही है कि जिसने कोर्स खरीद लिया है वो हमसे संतुष्ट है कि नहीं है।
पेंडेमिक आने के बाद लोग ऑनलाइन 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 करने लगे। अब पेंडेमिक जा रहा है धीरे धीरे, लोग वापस ऑफलाइन की तरफ जा रहे हैं। तो भविष्य क्या है? ऑफलाइन प्लस ऑनलाइन और is equal to hybrid रहेगा, आप क्या मानते हैं?
बिल्कुल मनोज जी, आपको मतलब जान के खुशी होगी कि सबसे पहले लाइव फ्रॉम क्लासरूम, मतलब जो ऑफलाइन क्लास है उसको रियल टाइम में कंप्यूटर पे, ऐप पे लाइव करना, ये utkarsh classes ने शुरू किया। लाइव फ्रॉम क्लासरूम, स्टूडियो से लाइव क्लास और लोगों ने भी किया होगा, लैपटॉप से किया होगा, लेकिन लाइव फ्रॉम क्लासरूम हमने किया। तो हाइब्रिड मॉडल हमने पहले से स्टार्ट कर दिया था 2018-19 से ही, और निश्चित रूप से ऑफलाइन कोचिंग जो है उसका तो कोई विकल्प नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है कि टीचर सामने खड़ा है, बच्चे सामने बैठे हैं और वो उसको कम्युनिकेट कर रहा है, अच्छे से लेके पढ़ा रहा है, उसका तो कोई अल्टरनेट दूसरा नहीं है। लेकिन कई सारे ऐसे बच्चे हैं जो ऑफ, अच्छा ऑफलाइन क्लासेस की हमारी भी सर लिमिटेशन है, उसका फीस हम बहुत ज़्यादा कम नहीं कर सकते। क्लासरूम का भी किराया भी लगेगा, ऑफिस बॉय भी लगेगा, उसमें पानी, एसी वगैरह सारे खर्चे भी लगेंगे, एक लिमिटेशन होगी स्टूडेंट्स की, इतने स्टूडेंट्स को ही एक टीचर पढ़ा सकता है, लेकिन ऑनलाइन के अंदर एक टीचर कई सारे लोगों को पढ़ा सकते हैं। तो दोनों दृष्टि से अगर हम बात करें, ऐसे विद्यार्थी जो धनाभाव या समय भाव के कारण ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन नहीं कर सकते, नंबर वन। नंबर टू, ऐसे स्टूडेंट जो ऑलरेडी कोई जॉब में है, चाहे प्राइवेट है चाहे गवर्नमेंट जॉब में है, और वो चार छः घंटे जाके ऑफलाइन कोचिंग में नहीं जा सकते। और तीसरा, जो ऐसी हाउसवाइफ है जो घर के बाहर नहीं निकल सकती है, गांव में ढाणी में कहीं है, उनके लिए एजुकेशन, ऑनलाइन एजुकेशन वरदान बन चुका है। ये वर्तमान वर, ये वरदान जो है आने वाले समय में भी बना हुआ रहेगा, इसमें कोई शक नहीं है।
ये हाउस वाइफ को लेके आपने दो बार जिक्र किया अपने पूरे चर्चा में, ये मतलब उनको कैसे हेल्प कर रहे हैं आपने?
सर सर कई सर कई सारी कई सारी हाउसवाइफ जब मैं जाता हूँ तो मिलता हूँ तो बताते हैं सर हमारा रसोई में खाना बना रही होती है, खाना बनाते बनाते हम ऐप का वीडियो जो है हमारा स्टडी पे डाल के उसको सुनते रहते हैं, उसको देखते रहते हैं।
थोड़ा आप थोड़ा रोशनी।
मतलब अलग से तो समय निकालते ही हैं, मतलब अपना वो ऐसा समय जो है जो काम में लगता है उसका भी क्रिएटिव उपयोग कर लेती है। हमारे उत्कर्ष ऐप में हमने क्या वीडियो जो है उसको वीडियो को ऑडियो फॉर्मेट में भी दे रखा है, मतलब कोई भी वीडियो जो है एम पी थ्री फॉर्मेट में सुन सकते हैं। तो आप इसकी स्क्रीन बंद रखिए, गानों की जगह हमारे टीचर के लेक्चर सुनिए, तो वो भी एक नॉलेज बढ़ाइए उसका, तो ये भी एक फॉर्मेट है।
तो गहलोत साहब एक चीज़ और बताइए कि आप कितना प्राउड फील कर रहे हैं कि आपके यहाँ से इतने सारे आईएएस ऑफिसर, आईपीएस ऑफिसर जब आपसे मिलने आते हैं, आपका एक छात्र का you know आपका एक संघ भी चलता है जो utkarsh classes का पुराना, जिसमें जो अध्यक्ष हैं वो आईएएस ऑफिसर ऑफिसर्स हैं, आपको क्या फीलिंग आती है जब हम इनको देखते हैं आप?
सर वास्तव में असली जमा पूंजी तो मैं उसी को मानता हूँ। तो निश्चित रूप से जो वो मिलते हैं या अलग अलग शहरों में भी हम जाते हैं, वहाँ पे भी उनसे मुलाकात होती है सर, बहुत अच्छा लगता है, दिल को बहुत सुकून मिलता है कि हाँ।
मेरा आखिरी सवाल आपसे है कि आप आज के जो स्टूडेंट्स हैं, मैं जब अपने आजू बाजू के लोगों को देखता हूँ, अपने फैमिली में देखता हूँ, परिवार में देखता हूँ, दोस्तों यारों के बच्चों को देखता हूँ, वो एग्ज़ाम में या कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होते हैं या नॉर्मल एग्ज़ाम्स में भी स्ट्रेस बहुत बढ़ गया है और इसके हर जगह जगह इसके केसेस भी रिपोर्ट हो रहे हैं आज के डेट में, वो जो बड़ी चिंता का विषय है। तो आप क्या एक संदेश देना चाहेंगे स्टूडेंट्स को कि स्ट्रेस, सो कॉल्ड जो स्ट्रेस है, इसको मैनेज कैसे करना है?
बिल्कुल सर, आपने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा और इसमें स्टूडेंट्स के लिए भी, उनके फ्रेंड्स के लिए भी और उनके पेरेंट्स के लिए भी, सबके लिए एक ये संदेश है कि कोई भी प्रकार की परीक्षा की जो आप तैयारी कर रहे हैं, चाहे नीट जेई की तैयारी कर रहे हैं, चाहे कोई competitive exams government test prep की तैयारी कर रहे हैं, वो आपकी जीवन की परीक्षा नहीं है। तो जितने भी बच्चे हैं उन सबको लेके मैं यही कहना चाहूँगा कि अपनी परीक्षा की तैयारी करें, अच्छे से जुटें, अपनी कोशिश अच्छे से लेके करें। किसी कारण से रिजल्ट नहीं रहता है तो वापस से देखिए कि करियर में आगे और क्या देखना है। जीवन जो है वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और पेरेंट्स को भी मैं यही कहना चाहूँगा कि अपने बच्चों को केवल प्रोडक्ट नहीं समझें, उसको प्रोडक्टिव बनाएं, उसको अपनी जीवन की परीक्षा के लिए तैयार करें, केवल दसवीं बारहवीं या नीट जेई या कंपटीशन की परीक्षा के लिए तैयार नहीं करें। और फ्रेंड्स लोग भी जब आपस में बैठे करें, तो मित्र जो होते हैं ना मनोज जी, मित्र, अच्छे मित्र आपके हैं, साथ में बैठे हैं, एक दूसरे का तनाव कम कर देते हैं। आज भी हमें पता है, हम कॉलेज लाइफ के दोस्तों के साथ हम जब दिन भर बैठते हैं, रीयूनियन करते हैं, तो वो जो आनंद आता है, वो जो एनर्जी मिलती है, पावर मिलती है ना, वो पूरे एक कम से कम अगले एक दो महीने तक जो है हमें वो चार्ज जो है वो काम आता है, वो फ्यूल का काम करती है हमारे लिए। और उसके बाद में थोड़ा योग करें, ध्यान करें, प्राणायाम करें, तो स्ट्रेस से स्वतः जो है वो दूर रहेंगे।
Thank you very much doctor Nirmal Gehlot. और आपने जो लर्निंग्स बताई है बच्चों के लिए और खासकर जो पेरेंट्स के लिए आपने कहा है कि अपने बच्चों को प्रोडक्ट ना समझे, उनको प्रोडक्टिव कैसे करना है उस पर ज़्यादा ध्यान दें। आई थिंक अगर ये कोलाबोरेशन पेरेंट्स का और बच्चों का हो जाएगा तो ये स्ट्रेस नाम की कोई चीज़ नहीं होगी। आपने बहुत उम्दा मैसेज दिया है और ये इस, इस मैसेज को आपके हम जरूर बढ़ चढ़ के चलाएंगे, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है आज की डेट में हमारे समाज में कि इस चीज़ का निर्माण हो। वो निर्माण ऐसा हो कि आज आने वाला बच्चा जो हमारे समाज का भविष्य है उस चीज़ को आगे से बढ़ाए। Thank you very much sir, आपने हमें बहुत समय दिया आज, आज बहुत सारी चीज़ें बताई, आपका धन्यवाद है सर।
थैंक यू सर, मुझे बहुत अच्छा लगा मिलके। Thank you.